करनाल में हुए हंगामे को लेकर मुख्या मंतरी मनोहर लाल खटर के नाराजगी साफ तोर पर नज़र आई जहां उन्हें कॉंग्रिस को आड़े हातों लिया मुख्या मंतरी के बयान पर नेता प्रातिपक्ष भुपेंद्र सिंग हुड़ा ने पलटवार किया और कहा कि मुख्या मंतरी मनोहर लाल एहंकार में बोल रहे हैं उन्होंने कहा कि राजनिती में एहंकार का कोई स्थान नहीं होता है और सरकार को कोई भ्युक्साने वाली बात नहीं करनी चाहिए प्रदेश अराजग तक यह ओड़ जा सकता है उन्होंने कहा कि आंदोनन अब तक शान्ती पूर्ण ही चल रहा था हुड़ा ने कहा कि सरकार को कोई भ्युक्साने वाला काम नहीं करना चाहिए पहले ही प्रदेश की कानून व्यवस्था चर्मराई हुई है हुड़ा ने कहा कि जब 15 तारिक्त है और सुप्रिम कोर्ट में सुनवाई चल रही है तो उकसाने वाले बाते नहीं करनी चाहिए कॉंग्रिस और वाम पंतियों पर सीम के आरोप पर भुपेंदर सिंग हुड़ा ने कहा कि मैं सरकार से पूछना चाहता हूँ कि क्यों विरोध हो रहा उनका कानून हम तो नहीं लाए अपनी कमजोरी दूसरे पर डालना चाहते हैं भाश्पावाले राजनीती में एंकार को कोई स्थान नहीं होता है जब वहां प्रताव विरोध होगा तो सरकार को टक्राव से बचना दिये और कोई भी उकसाने वाली बात नहीं कहने चीज़े उकसे सिती बहुत गंबीर है अगर यह उतला तो परदेश राजक तक क्यों और जा सकता है तो इस वास्ते बड़ी सूजबूस से और जब कि किसानों का जो परदर्शन चल रहा है जो अंदोलन चल रहा है वो शान्ती पिरिया और एहिंसक है तो यह ऐसे उसमें कोई भी ऐसी बात नहीं चाहिए टक्राव नहीं सरकार को चाहिए दाकि शान्ती बनी रहे पुड़ा ने कहा कि इन सभाओं की वज़ा हर्याणा की मुख्या मंतरी को केंदर में जाकर केंदर की सरकार से बातचीत करनी चाहिए उन्होंने कहा कि 71 किसानों पर केस के मुद्दे पर यह तो उनकी कारवाई है मेरा कहना है कि सरकार को टक्राव से बशना चाहिए ही है पंदरा तारीख को वारता आराप के लिए ग्रार ककेंदर सरकार ने और कि सवास्ति बलारक्गे-वू स्कता पूंस कुछ भी फैसला हो सकता है न तो इनका किए कहने का है को और चित नहीं है यह भी उक्साने वाली बात चंडिगर से वी नियूस के लिए कुमार रमेश की रिपोर्ट कर दो